यहीं दोस्तों स्फागत याप का और एक ने वीडियो में और एक ने टोपिक के साथ पाकिस्तान मीडिया शौक डेज इंडिया सेंड मार्कोस इन रेड सी टू प्रोटेक्ट मर्चंड सी यह तो प्रोटेक्शन जो है करीबन एक महिने से सल रहा है लकिसलिए दोस्तों पहले वीडियो देख याशा करेंगे पसंद आएगा तो लाइक और शेजरूँ से कर दीजेगा और हमारे चैनल पर हमारे परहली बार आदया तो अबस्वीड ने किया तो सब्स्वेब ज़रु से फ्लैग्ट फिशिंग वेसल M.V. Iman, which had been hijacked by Somalian pirates. आजाता है कि मार्कोज समुद्री डाकूओं के लिए यम्राज से कम नहीं क्योंकि ये मारते नहीं, बल्कि अपने दुश्मन को पानी में घोल कर पी जाते हैं. कि ये इस महीने के अंदर इंडियन नेवी जो है, वो एक थर्ड एक मर्शन्ट वेसल है जिसकी हेल्प के लिए आई है. वहाँ पे इन्होंने एक कोलिजन बनाया था और जब इन्होंने उस पे हमला किया तो आदा कोलिजन छोड़ गया था. आदे मुमालग छुप पीचे अडगे थे. ये एरिया यूएस सेंट्रल कमार्ड में भी आता है और यूएस सेंट्रल कमार्ड ने भी इस पे बात की है, लेकिन रेस्क्यू करने इंडियन शिप्स जा रही हैं. इंडिया तो जाके होड़ गया था. इंडिया तो जाके होड़ गया था. इरान के पास डॉक्टर जैशंगर के होथी इसको नकेल डालें. वरना हम पिर आपको पता है, दस उनकी शिप्स इस वकत रेड सी और ये सारे एरियास में मुझूद है. इंडियान्स तो डिप्लोमेशी को इस्तमाल कर रहे हैं. जै हिंड दोस्तों, दोस्तों, जैसा कि आप लोगों को पता है, कुछ हपते पहले हमारे राजना सिंग जी, रक्षामंत्री जी ने कहा था, कि भारत हिंड महासागर में एक net security provider होगा. Net security provider का मतलब होता है, दोस्तों कि हिंड महासागर में जितनी भी legal ships आएंगे, legal ships की रक्षा की जिम्मेदारी भारत की होगे. और दोस्तों एरान जो की हुतीज के माध्यम से ऐसा माना जाता है कि जो हुतीज है वो PROXIES एं ईरान के उनके माध्यम से सबको desert करता रहता है लेकिन दोस्तों इरान के सिफपे सुमालियन फाइरेट्स यानी समुद्री लुटेरों ने पिला किया इरान की सिप पे और इरान की रक्षा कोन करेगा सब तो इरान से तब बढ़े तो भारत ने इरान की सिप की मदद की सुमालियन लुटेरे को मार भगाया मारकोस कमांडो आप लोग को पता है फिर एक बार यहां पहुंच जाते सिप के आसपास तो आतंगवादी औ तो जिस तरीके से इरान के सिप को भारत ने बचाया इरान की तरफ से धन्यवाद आया और भारत ने एक बार फिर से बता दिया कि अब हिंद महा सागर में अगर कोई भी इलीगल एक्टिविटी होती है कहीं से भी तो भारत सबसे पहले सिक्योर्टी देने वहां पे आएग आप आज कह रहे हैं कि यह डिटालियेट करेंगे इरान को और इरान क्या है आपको पता होना चाहिए कि इरान क्या है इरान का इंफ्लूएंस इस वक्त कितना बहुत मिडल इस के अंदर कितना बढ़ चुका है आप सोच नहीं सकते बलके मैं यह जरूर मैंशन करना चाहूं इरान को बनाया के रहे हैं इन्हों है बनाया है दोस्तो एक बड़ी development है कि ये इस महीने के अंदर इंडियन नेवी जो है वो एक थर्ड एक merchant वेसल है जिसकी help के लिए आई है कहा जा रहा है कि इंडियन नेवी की एक INS उसका नाम है INS विसाख हपतमनम इसका नाम है शायद और उसने एक जो जिसे कहते हैं न गाइडिड मिसाइल डिस्ट्रॉयर था जो के एक merchant वेसल जिसका नाम M.E. मरलें लॉनडा है सम्थिंग लिए उस पे हमला हुआ और उसकी जो के हमला किया है और बेसिकली ये सारे का सारा जो एरिया वे यूएस सेंट्रल कमांड में आता है ये एरिया यूएस सेंट्रल कमांड में भी आता है और यूएस सेंट्रल कमांड ने भी इस पे बात की है लेकिन रेस्क्यू करने इंडियन शिप्स जा रही है और इसके अंद उसने स्पेशलाइज नुक्लिर बिलाजिकल एंड कैमिकल डिफेंस टीम्स उनको किया है। इंडिया ऐसे क्यों कर रहा है? यह सवाल बनता है। वैसे तो अगर आप इंडियन नेवल चीफ ने रिसेटली एक इंटर्विव दिया था, तो वो इंडिया तो यह समय कहता है कि हम बड़े कमिटेट हैं सेफगार्ड करने के लिए जो किमिनिकेशन लेन्स हैं, सी लेन्स हैं और क्योंके पाइसी भी बढ़गी है, ड्रोन अटैक्स भी बढ़गी हैं और इंडिया ने तकरीबन दस से जादा शिप्स जो हैं वो डिफेंट स्ट्रेजिक लोकेशन में, इसकी, तो इंडिया ये क्यों कर रहा है, सवाल ये पैदा होता है, और ये रेट सी का जितना एरिया है, इसमें अगर आप देखें, तो हलात यहां पे खराब हो रहे हैं इन टर्म्स आफ होतीज का इग्रेशन बढ़ रहा है, सौदी साइलेंट हैं, अमराती साइलेंट हैं बिकाज़ वो इस मसले में आना नहीं चाहते हैं, और वो क्योंके रेंज में हैं होतीज की, तो दे हैव अन इशू, और अब क्या इंडिया जो है, वो अपनी किस हद तक आगे जाना चाहता है, जो अपनी इंडिया ने दस शिप्स टेपलाई की हैं, उनके अंदर एंटी प प्रवाइडर बनना चाहता है, यह बन रहा है, यह एक सवाल है कि क्या इंडिया नेट सिक्यूरिटी प्रवाइडर बनना चाहता है, यह बनना जा रही है, तीके जी, अब इंडिया जो है, वो आपको पता है, मेकिन इंडिया पे लगा हुआ है, और अगर इंडिया समझता provider बनने जा रहा है, यहां बनना चाहता है, यह है सवार, जिस region में India है, ठीकर जी, यह जो Indian Ocean region जो है, obviously यह कोई homogenes area नहीं है, यहां पर different histories हैं, यहां कि अपनी, यह different historical civilizational languages है, different मौशरे हैं, मजाहब लेदा हैं, culture लेदा हैं, ethnic cities अलाइदा है और एक खिता नहीं है आप देखें मिडल इस्ट है सौथ एशिया है सौथ इस्ट एशिया है फिर इंग्लिश एंटिटीज है अफ्रीकन एंटिटीज है ये बहुत बड़ा एरिया है आप इसमें कैसे नेट सेक्यूरिटी प्रवाइडर बनना चाहता है इंडिय ये एक क्वेसिन है ठीक है जी जिस दोर में कभी यॉरप और हम देखते हैं कि बाकी ममालक इस खिते में जो अपना एक अस्रोसूग रखना चाह रहे थे क्या वो इंडिया कर सकता है कैसे करना चाहता है कोई मर्चंट वैसल कॉल करती है ये कॉल इडिस्ट्रेस कॉल में है हेल्प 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 इंडियन नेवी जाती है बाके ठीक है और उसकी मर्द करती है वाइ इन रिटर्न इंडिया को क्या मिलेगा ठीक है ना जनाब ये क्वेस्ट्ट्न हैं और जारी पता है इस पर लोग बड़ी बैस कर रहे हैं बात कर रहे हैं और अब इरान अपन अपने अंदर एक पूरी की पूरी पावर है ठीक है जी इंडिया और इरान के अपस में क्या जुस्से कहते है न linkages है क्या चीज़े है इंडिया और इरान का क्या एक मौकफ है चीज़ों के ओपर यह एक सवाल है दोने मुल्क क्या कर सकते हैं इंडिया और एरान क्या नहीं कर सकते हैं मेरा नहीं ख्याल के इंडिया और एरान वो क्लाबरेशन कर सकते हैं with the presence of the Americans in the region. Indians will not annoy America. पहले ही वो बड़ा annoy कर चुके हुए हैं. वो जो इंडिया बार-बार strategic autonomy की बात करता है वो कोई मजाख नहीं है strategic autonomy means कि मैं आजाद हूँ मेरे पर कोई pressure न डाले मुझे कोई कुछ नहीं कह सकता है तो तो थैंक्त दोस्तों वीडियो को यहां तक देखने के लिए और हमारे के साथ वैसे भी relation बनाए गए करेंटली मैं एक वीक पहले की बात करूं तो डॉक्ट्राइजेशंक कर साथ गए थे उस समय बहुत ही बात हुई थी आपने वीडियो डेगिलर देखे तो पता ही दो तीन वीडियो आपने देखी हो जहां पर वह कुछ ना कुछ एक्टिविटी करते हैं और वह जो है विरोधी है क्या बोलते हैं इस्राइल एंड गाजा पट्टी वाली बात तो वह विरोध करते हैं इस्राइल के और गाजा के सपोटेड में हैं तो इसलिए उन्हों कि अलावा भी वहां पर क्या बोलते हैं ड्रॉन से हमला हुआ था वह तो किस ने किया वह तो हूतियों का नाम नहीं आया था लेकिन अब वहां पर इंडियन निवी है उसको तेनात कर दिया गया ताकि जो रेड़ सी है वहां पर सब कुछ सांती बनी रहे और ट्रेड जो है है वहां से बहुत सारी कंपनियों की ट्रेड सी पे निकलती रहती है अलग-अलग कंट्री में जाने के लिए तो ट्रेड में भी प्रॉब्लम आ सकती है इसी वज़े से वहां पर इंडियन नेवी जो है उन्होंने वहां पर सीक्यूरिटी और टाइट कर दिए और अभी तो साइड वाले इलाकों में तो एक बार फिर अपना जल्वा दिखा दिया है तो थोड़ी और शांती हुई है बाकि दोस्तों वीडियो आपको कैसी लगिए या आप हमें कमेंट में लिखकर जरूर पताएगा फिलाल दोस्तों हम आपसे विदाए लेंगे लेकिन मिलेंगे औ और एक नए वीडियो में आपके साथ तिल देल जैहिन जैवाद